16 उम्मीदवारों से अखिलेश का संदेश, कांग्रेस को दिखा दिया आईना। गठबंधन में रहना है तो रहिए, हम तो अपना काम करते रहे। अखिलेश के इस ऐलान से नई सियासी हवा, कांग्रेस की नींद उड़ी। पहली लिस्ट से ही bjp को पटका, अखिलेश ने मौके को लपका। Akhilesh Yadav ने एजेंडा तय कर लिया है कि वो अब लोकसभा चुनाव में किस रफ्तार से काम करने वाले हैं। कांग्रेस को अगर सीट चाहिए तो ले, नहीं चाहिए तो अकेला चले। हालांकि अखिलेश यादव ने ये बातें कही तो नहीं हैं, लेकिन जो पहली लिस्ट जारी की है उससे कई संदेश जाते हैं, जिसके बारे में आज हम आपको एक एक कर बताने वाले हैं। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कांग्रेस पर जबरदस्त दबाव बनाया, जिससे साफ हो गया कि आगे की सियासी रणनीति कैसी होने वाली है। अखिलेश यादव का मैसेज खास है कि कुछ भी हो जाए वो कांग्रेस को ज्यादा सीटें देने को तैयार नहीं, इसके लिए उन्हें कुछ भी करना पड़े तो करेंगे। इसलिए मंगलवार के दिन अखिलेश यादव ने अपनी पहली चाल चल दी, जिसने कांग्रेस के पैरों तले जमीन खिसका दी, क्योंकि ये माजरा है सीटों का, और सीटों का माजरा है तो सियासी घमासान मचना तय है। हालांकि अब अखिलेश भी क्लियर कर चुके हैं कि वो रुकने वाले नहीं हैं, इसके लिए वो बिना देरी किए लिस्ट जारी कर दिए। Samajwadi party ने सबसे पहले अपनी पहली लिस्ट जारी की, जिसमें 16 उम्मीदवारों के नाम हैं। ये 16 प्रत्याशी सिर्फ आम प्रत्याशियों की तरह नहीं, बल्कि इससे बहुत बड़ा मैसेज भी दिया गया कि किस तरह से चुनावी रणनीति बनाई जाएगी। Samajwadi party ने मंगलवार को 2024 में होने वाले लोकसभा चुनावों के लिए अपने प्रत्याशियों की पहली सूची जारी कर दी। पार्टी ने पहली लिस्ट में 16 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया। Samajwadi party की सूची को देखकर 5 बातें क्लियर हो रही हैं। इंडिया गठबंधन की बैठकों के बीच अखिलेश ने सपा कैंडिडेट की लिस्ट जारी कर यह संदेश दिया कि उन्हें चुनाव में सीट शेयरिंग अपने हिसाब से करनी है। कांग्रेस नाराज होती है तो हो जाए, वो यूपी में कोई भाव नहीं देने वाले। पहली बार एटा और फर्रुखाबाद की सीट से यादव प्रत्याशियों को टिकट नहीं दिया गया। यादव के नाम पर केवल मुलायम परिवार के 3 लोगों को ऐसी सीटें दी गईं जहां से Samajwadi party की जीत लगभग सुनिश्चित रहती है। मतलब साफ है कि परिवार सुरक्षित तो पार्टी सुरक्षित। अखिलेश की इस रणनीति को bjp समझ नहीं पाई और ना ही समझ पाएगी, क्योंकि अभी आगे का खेल बाकी था, जिसमें 2 सीटें खास थीं। पहली सीट लखनऊ की है तो दूसरी सीट फर्रुखाबाद की। इन दोनों सीटों पर क्या खेला है, आज हम अपनी रिपोर्ट में यही बताने वाले हैं। कांग्रेस को कैसे अखिलेश यादव ने दबाव में डाल दिया। दरअसल लखनऊ सीट पर 2019 के चुनाव में कांग्रेस नेता प्रमोद कृष्णम उम्मीदवार थे। ऐसे में कांग्रेस इसे अपनी सीट मान रही थी, तो दूसरी सीट फर्रुखाबाद की। फर्रुखाबाद सीट ऐसी है जो कांग्रेस नेता सलमान खुर्शीद का क्षेत्र है, लेकिन यहां भी अखिलेश ने अपने प्रत्याशी उतारकर बड़ा संदेश दे दिया। वो थोड़ा सा भी रुकने के मूड में नहीं है और ना ही झुकने के मूड में। 16 उम्मीदवारों का नाम घोषित कर यह जता दिया कि उन्हें कांग्रेस और इंडिया गठबंधन की बिल्कुल भी परवाह नहीं। इसके पहले भी बिना कांग्रेस की सलाह के Samajwadi party ने रालोद के साथ गठबंधन का ऐलान कर दिया था। उसके बाद एक तरफा कांग्रेस के लिए 11 सीटें ऑफर कर दी। जाहिर है ये सब कांग्रेस को चढ़ाने वाला ही अंदाज कहा जाएगा। यूपी में गठबंधन को लेकर अभी सस्पेंस बनी ही रहा था कि अब अखिलेश यादव ने 16 सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। इन 16 सीटों में करीब 3 सीटें ऐसी हैं जहां से कांग्रेस अपने उम्मीदवार घोषित कर सकती थी। फर्रुखाबाद, उन्नाव और अयोध्या से कांग्रेस अपने उम्मीदवार घोषित कर सकती थी। इन सीटों से कांग्रेस के प्रत्याशी हाल के दौर तक जीतते रहे हैं।